नहीं है और ना ही ये लंबा लेट नाइट कॉन्वर्सेशन चलने वाला है। लेकिन अभी-अभी एक इतनी बड़ी डेवलपमेंट हुई जिसके बारे में बात करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि Deshbhakt पर हम ये स्टोरी काफ़ी दिनों से कवर कर रहे हैं। इस पर हमने पिछले कुछ ही दिनों में तीन एपिसोड्स हमने बनाए हैं, तो इसके बारे में बात करना काफ़ी ज़रूरी था क्योंकि अगर ये फैक्चुअल नहीं होता तो काफ़ी ट्रैजिक होता। आप अनंत अंबानी की शादी में काफ़ी बिजी थे। वेल, पिछले हफ्ते हमने बहुत सारे एपिसोड्स बनाए और हमने अनंत अंबानी पर कुछ नहीं बनाया क्योंकि हमारे पास इतना सारा कंटेंट था, लेकिन हम भूल गए थे कि पूरा देश अनंत अंबानी के शादी में उसे कंग्रेचुलेशन करने में काफ़ी बिजी था और उसी के अंदर सरकार ने एक मास्टर स्ट्रोक लगता है खेल दिया है। जब आप शादी में रियाना के वीडियो देख रहे हैं, मीम्स बना रहे हैं और उसी में ही सरकार ने आपका मीम बना दिया है। वहाँ एक तरफ शादी हो रही है और यहाँ डेमोक्रेसी की डिवोर्स हो रही है हमारे देश के साथ कि किस तरीके से Supreme Court को भी इतनी बुरी तरीके से आप ह्यूमिलिएट और इंसल्ट कर सकते हो। वो Supreme Court जिसके बारे में आप कभी एक जोक कर दोगे तो आप पर कंटेम्प्ट पिटिशन लग जाएगा, लोग जेल चले जाते हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के चक्कर में। और यहां Supreme Court के शायद सबसे अहम फैसले पर, जो कि पिछले इतने सालों में एक अहम जो फैसला आया था, उसकी भी अब धज्जियां उड़ रही हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट खबर क्यों है कि मैं ताबड़तोड़ रात के ग्यारह बजे आपके साथ लाइव स्ट्रीम पर आया हूं और शायद बाद में भी आप ये एपिसोड देख रहे हो। ये बहुत समझना ज़रूरी है कि ये Supreme Court का एक मजाक उड़ाया जा रहा है, डेमोक्रेसी के साथ एक मजाक उड़ाया जा रहा है। और जो लोग ताबड़तोड़ खुले आम सरकार के डिफेंस में आ जाते हैं कि किसने कहा कि डेमोक्रेसी खतरे में है, आओ हम तुमको दिखाते हैं, हम गोडसे बन जाएंगे, उनके लिए एक छोटा सा पैगाम है कि भैया थोड़ा सा गिरेबान में झांक के देख लो कि देश के साथ क्या हो रहा है। और ये मेरे ख्याल से एक ही केस काफ़ी है। अगर Supreme Court इसे नहीं रोकती है, अगर Supreme Court इस अपमान को नहीं रोकती है, अगर Supreme Court एक लक्ष्मण रेखा नहीं खींचती है, तो आप डेमोक्रेसी को तो टाटा गुड बाय खत्म कर ही दीजिए। बताता हूं क्यों। अगर आपको मालूम नहीं तो जल्दी से बता दूं कि Supreme Court ने सरकार को एक वैलेंटाइंस डे गिफ्ट दिया था। चलिए वैलेंटाइंस डे पर नहीं, एक दिन लेटर पंद्रह फरवरी को गिफ्ट दिया कि जो आप Electoral Bonds पिछले पांच साल से किए आ रहे हो वो असंवैधानिक है, इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, हम इसे स्ट्राइक डाउन कर रहे हैं। लेकिन कोर्ट भी काफ़ी हैप्पी हैप्पी थी कि अच्छा जो पैसा गया वो तो गया, लेकिन आप एक काम करिए कि ट्वेंटी नाइनटीन से जब पहली जब इसमें सुनवाई हुई थी इस केस में, तब से लेकर आज तक जितने भी Electoral Bonds खरीदे गए हैं उसकी आप हमें रिसीट दिखाइए, कितना पैसा किसके पास गया था। तो Supreme Court ने इस अहम फैसले में ऐसा नहीं किया कि अच्छा चोर पकड़ा गया है तो उसे एक फटकार लगा के उसे छोड़ दो। चोर को यह बोला गया कि अच्छा ये बताइए कि किसने कितने पैसे कितने पार्टीज को दिया। इसमें सारे पार्टी शामिल हैं, मेरे ख्याल से एक सीपीएम को छोड़कर सारे पार्टी शामिल हैं कि जिन्होंने Electoral Bonds लिए थे।
अब इसमें दिक्कत यह आ गई कि सबसे ज़्यादा Electoral Bonds तो सरकार ने लिया था, BJP ने लिया था। BJP सरकार अब वो समझाना पड़ेगा कि अच्छा इसने इलेक्टे-, Electoral Bonds लिए थे, और ये बहुत बड़ा इलेक्टोरल मुद्दा बन जाता कि जैसे ही ये आता आउट, और 6 मार्च को SBI को, Election Commission को ये डिटेल्स देनी थी कि पिछले, अ, 5 सालों में किसने कितने Electoral Bonds खरीदे हैं, और ये इंफॉर्मेशन Election Commission के पास जाएगा। Election Commission 15 मार्च को ये इंफॉर्मेशन रिलीज करेगी। ये बहुत ज़रूरी इसलिए है कि 15 मार्च से लेकर इलेक्शन से जब शुरुआत होगी रफली बने एक या सेकंड फेज तक, एक महीने का समय होता ऑपोजिशन के पास, ऑपोजिशन पार्टीज के पास, सिविल सोसाइटी के पास, ये जांचने के लिए, ये परखने के लिए कि कितने लोग ने कितना पैसा दिया है और उन्हें बदले में कितना मिला है। अब ये तो सभी अनुमान लगा रहे थे कि कितना घोटाला हुआ है, अ, क्योंकि ये तो सब secret था, किसी को कानों कान खबर नहीं हो रही थी। जो पैसा दे रहा है और जो पैसा ले रहा है बस उसे ही मालूम था कि पैसों का आदान प्रदान हो रहा है। और इसी के चलते हुए, अ, मेरे ख्याल से सरकार काफ़ी सदमे में आ गई कि इत-, इससे तो काफ़ी धोती खुल जाएगी, क्योंकि पता चल जाएगा कि किसको कितना फेवर दिया है, सबसे बड़ा Electoral Bond किसने खरीदा है, सबसे बड़े कॉन्ट्रैक्ट किसको मिले हैं। और इसीलिए आशा जताई जा रही थी। As a matter of fact हमने जो, अ, अ, एपिसोड भी बनाया था, ये तो लेटेस्ट एपिसोड है और इससे पहले ये भी एपिसोड के बारे में बात करेंगे, लेकिन जो Electoral Bonds पर एपिसोड बनाया था, अ, उसमें हमने साफ-साफ लिख दिया था। इसके अगर आप डिस्क्रिप्शन पर जाएंगे, इस पे आप टाइटल पे जाएंगे, तो क्या मोदी सरकार मानेगी Supreme Court की बात? इसी आशंका के साथ और इसी डर के साथ हमने ये एपिसोड बनाया था और वही डर आज हमें दिख रहा है कि SBI, जैसे कि SBI तो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है, सरकार का कोई रोल है नहीं SBI में, SBI आकर Supreme Court को दुहार लगा रही है। और मैं दुहार आपको पढ़ के बता रहा हूं। दुहार ये लगा रही है कि देखिए 12 अप्रैल 2019 से लेकर 15 फरवरी 2022 के बीच में करीबन, अ, 22,000, नहीं, एग्जैक्ट फिगर है 22,217 Electoral Bonds खरीदे गए। एक एक करोड़ के मिनिमम Electoral Bonds होते हैं, ए, मैंने एक एक करोड़ के सबसे ज्यादा बिके गए, बेचे गए हैं electoral bonds by the way. 22,000, तो 1,600 करोड़ तो इसी में आप समझ लीजिए कि एक एक करोड़ के कितने खरीदे गए हैं, एवरेज आप सम-, समझ ही सकते हैं। अब SBI की ये दुहार है कि देखिए ये सब तो कोडेड इंफॉर्मेशन होता था, किसी को कानों कान खबर तो होती नहीं थी, तो इसमें दो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन है, खरीदा गया और निकाला गया। तो एक्चुअल इसमें टू सेट्स ऑफ इंफॉर्मेशन है जो आप डबल कर दीजिए मैचिंग कराने के लिए हमें 44,413 इन्फो डेटा सेट्स के साथ डील करना पड़ेगा और ये समय हमारे लिए बहुत कम है, इसीलिए हमें आप थोड़ी चंद मोहलत दे दीजिए। अब मोहलत कितनी मांगी? नहीं कुछ दिन के लिए नहीं, कुछ हफ्तों के लिए नहीं, सीधे 4 महीने की मोहलत मांग ली। मैंने थर्टीएथ ऑफ जून तक हम आपको देंगे, थर्टीएथ ऑफ जून तक आप आपसे सवाल मत पूछिए, इलेक्शन विलेक्शन खत्म हो जाने दीजिए, उसके बाद हम आपको बताएंगे किसने कितने पैसे किए, क्योंकि तब कोई घंटा कोई उखाड़ पाएगा। और मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि ये इतना इतना, इतना डेंजरस इसलिए है, अगर बच्चे देख रहे हैं तो ना देखें, लेकिन अगर आपके सामने कोई आपको उंगली दिखा दे तो आपको बुरा लगेगा ना। ये उंगली दिखाई जा रही है Supreme Court of India को। एक महत्वपूर्ण अहम फैसला आया Supreme Court का और उसकी इस तरीके से धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं कि दुहार लगाई जा रही है कि देखिए Supreme Court, हम ये डेटा बहुत ज़्यादा है, हम इसको दे नहीं पाएँगे, और टेक्निकल ग्राउंड्स पर Supreme Court को मनवा भी लिया जाएगा। इसमें भी मुझे कोई डाउट है वैसे है नहीं, अनलेस एंड Supreme Court ये बोले कि भैया SBI के सारे ब्रांचेस बंद कर दो, SBI के सारे ब्रांचेस बंद कर दो, ये वाला काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं ये समझा रहा हूं आपको क्यों ये काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर SBI का काम रुक भी जाता है, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है, इलेक्शन से पहले जानना बहुत ज़रूरी है, Electoral Bonds का जो घिनौना सच है वो कितना घिनौना, कितना गंदा था और कितना घटिया था। इसलिए क्योंकि, अम, सबसे पहला तो इसमें जो डर ये लग रहा है कि जब आप चार महीना लोगे डेटा समझाने के लिए तो आपके पास मैनिपुलेशन करने का, अपने ट्रैक्स क्लियर करने का बहुत टाइम रहेगा। तो अगर इसमें धांधली हुई है, अगर इसमें लेन देन हुई है, अगर इसमें हेराफेरी हुई है, तो इसको सेट राइट करने के लिए आपने चार महीने दे दिए, जो कि अपने आप में खतरनाक है और जो कि एक ऑलरेडी एक प्रॉब्लम को संकेत देता है। हमें यह भी समझ में आ जाएगा कि लेन देन कौन कर रहा है, इलेक्शन से पहले कौन लेन देन कर रहा है, वो इलेक्टोरल मैटर बन जाएगा, तो इसीलिए भी हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो दुख की बात यह है कि सरकार कह रही है कि 97 करोड़, आप लगा लीजिए 1 बिलियन वोटर लगा लीजिए, 97 करोड़ बोलना है बोल लीजिए, लेकिन इतने लोगों की वोटिंग की आप तैयारी कर सकते हो, इतने लोग वोट करेंगे उसकी तैयारी है आपके पास, इतने लोगों के वोट की काउंटिंग मशीन, अब ईवीएम पर आते हैं अभी, लेकिन इतने लोगों की काउंटिंग भी आप एक दिन में करा सकते हो, उसकी तैयारी है आपके पास। लेकिन सरकार की SBI ये कहती है कि वो 44,000 डेटा सेट्स टैबुलेट नहीं कर सकती है जो तीन हफ्ते दिए गए थे, उसको चार महीने चाहिए, तीन हफ्ते नहीं, उसे चार महीने चाहिए। अम, Supreme Court ने ये चीज़ ऑलरेडी क्लियर कर दी थी अपने वर्डिक्ट में कि ये जो आप कह रहे हो ना हमें मालूम नहीं है, दो सेट्स ऑफ डेटा है, हमें मैचिंग करनी थी, इसमें कोई सत्य शायद नहीं है, क्योंकि Supreme Court ने भी इस बात पे बहुत बड़ी एक क्वेश्चन मार्क लगाई थी कि ये जो डेटा है ये प्राइवेट है कि नहीं है, क्या सरकार को मालूम नहीं है कौन किसको कितना पैसा दे रहा है। तो ये जो ढो-, ये जो ढोंग है कि ये सब प्राइवेट है, ये सब हिडन इंफॉर्मेशन है, क्या ये सच है या क्या ये झूठ है। अब ये ज़रूरी है कि Supreme Court ने जो ऐतिहासिक फैसला दिया था उसे बचाया जाए, नहीं तो उस ऐतिहासिक फैसले का कोई वैल्यू नहीं है। और मैं आपको समझा रहा हूं क्यों, क्योंकि अगर इस रिक्वेस्ट को खारिज ना किया जाए, इस रिक्वेस्ट पर पेनल्टी ना लगाई जाए, वैसे तो कोई भी पिटिशनर आता है तो दो चार लाख रुपए की पेनल्टी बता दी जाती है कि ये सब आपने फर्जी केस दायर किया है तो हम आप पर पेनल्टी लगाएंगे। यहां तो SBI पर पेनल्टी लगानी चाहिए कि आपकी हिमाकत कैसे हुई, आपने हिम्मत कैसे की कि एक हमने इतना बड़ा फैसला दिया है उसको अमल ना करने के लिए दो दिन पहले, छह मार्च को ये इंफॉर्मेशन रिलीज होना था, दो दिन पहले आकर आप ये गुहार लगा रहे हो हमसे कि हमारे पास तो एबिलिटी है ही नहीं ये डेटा आपके पास देने के लिए। मैंने कंप्यूटर से नहीं, क्या वही खाते में लिख रहे थे, क्या डुप्लीकेट ट्रिप्लिकेट में लिख रहे थे, क्या कार्बन पेपर पर लिख रहे थे? आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि इतना टाइम जब लगेगा तो क्या होगा। और इसीलिए Supreme Court का मजाक ना उड़े, इसको रोकना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि Supreme Court ने क्या बोला था? Supreme Court ने Electoral Bonds किस चीज को बोलकर खारिज किया था? यह बोलकर खारिज किया था कि right to information of voter एक चीज होती है, और अगर आप वोटर को यह नहीं बताओगे कि किसने कितने पैसे दिए हैं उसके कैंडिडेट को और किसके पैसे के दम पर वो कैंडिडेट जीत रहा है, ये वोटर के राइट टू इंफॉर्मेशन को इन्फ्रिंज करता है। तो अगर Supreme Court ये बात मान लेती है कि भैया इनको चार महीने दे दिया जाए, इलेक्शन के बाद ये Electoral Bonds का डेटा सामने रखेंगे, किसने किसको कितने पैसे दिए थे इलेक्शन के बाद पता चलेगा, तो इसका मतलब है ये इलेक्शन अपने आप में अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, क्योंकि वोटर का जो हक है कि उसके जो कैंडिडेट्स हैं, उसकी जो पार्टी है, उसको किसने कितने पैसे दिए हैं वो उसको जानने का हक है, और इसीलिए Electoral Bonds को अनकॉन्स्टिट्यूशनल किया था। तो जब SBI ये डेटा देने से मना कर रही है तो इसका मतलब है क्या हमारा आने वाला 2024 इलेक्शन भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, क्योंकि वोटर तो अंधे तरीके से जाए जाके वोट करेगा। मैं अंधभक्तों की बात नहीं कर रहा हूं, जो वोटर जानने की कोशिश करेगा उसको भी नहीं मालूम है कि उसके कैंडिडेट को पैसे कितने मिले हैं, कहां से मिले हैं, और जिसने पैसे दिए उसको क्या मिला इन रिटर्न। दूसरी चीज जो Supreme Court ने यह कहा था कि ट्रांसपेरेंसी का हवाला देते हुए Electoral Bonds को कैंसिल किया गया था कि यह ट्रांसपेरेंट सिस्टम नहीं है और क्या क्विड प्रो क्यों हो रहा है हमें नहीं मालूम। लेकिन उसी नॉन ट्रांसपेरेंसी को आज आप इंक्रीज कर रहे हो जब आप Supreme Court को बता रहे हो कि इलेक्शन से पहले हम ये इंफॉर्मेशन नहीं दे पाएंगे। चलो पूरा इंफॉर्मेशन मत दो, सबसे बड़े वाले इंफॉर्मेशन दे दो, या उसमें भी टैबुलेशन में प्रॉब्लम है, क्योंकि भाई चलो हमने बोला पांच करोड़ से ज्यादा किसने दिए हैं वो टैबुलेट कर लो, छोटे वाले हटा दो। तो ये तो आप भी जानते हो, हम भी जानते हैं, एक एक्सक्यूज चल रहा है, इसको रोकने की जरूरत है। सबसे जो वरिंग चीज है जो हमने अपने एपिसोड में भी, अगर आपने ये वाला एपिसोड नहीं देखा तो देख लीजिएगा कि Supreme Court ने क्यों Electoral Bonds को रोका था, क्यों उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया था। सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम वो है कि अगर कोई शेल कंपनी है, क्योंकि ये जो Electoral Bonds थे इन्होंने कंपनीज एक्ट भी चेंज कर दिया था, तो इसका मतलब है कि चाइना की कोई शेल कंपनी, कोई मोबाइल कंपनी चाइना की आकर यहां एक कंपनी बैठा लेगी और करोड़ों करोड़ों रुपए देगी, कोई धंधा नहीं करेगी, उसका काम ही होगा सिर्फ करोड़ों करोड़ों रुपए देना। तो ये तो अच्छी बात है कि भैया Electoral Bonds को इलीगल नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया गया है। BJP को तो सामने आना चाहिए, देखना चाहिए कि भैया कोई फॉरेन funding तो नहीं आती है। हर जगह तो सोरोस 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 चिल्लाते रहते हो। अब जब एक मौका आया कि कोई सोरोस को पकड़ो, सोचो सोरोस भी तो पैसे दे सकता है कोई कम, शेल कंपनी के थ्रू, लेकिन अब पता नहीं क्यों या तो चाइना हो या तो सोरोस हो, उसको पकड़ने की जब बारी आती है तो फिर सरकार कतरा जाती है, बोलती है नहीं भैया, अ, सर, सरकार की, अ, SBI बोलती है कि नहीं हम, अ, ये आपको इंफॉर्मेशन अभी नहीं दे सकते हैं, हम चार महीने बाद देंगे। लॉस मेकिंग कंपनीज भी पैसा दे रही थी। और सबसे मजेदार बात है कि न्यूज़ लॉन्ड्री और न्यूज़, अ, न-, अ, न्यूज़ मिनट ने एक स्टोरी की थी कि कैसे जो कंपनीज ने कभी Electoral Bonds नहीं खरीदे, जब उन पर छानबीन होने लगी, उन पर छापे पड़ने लगे, तब वो Electoral Bonds खरीदने लगे। तो क्या ये भी एक और इंफॉर्मेशन आता कि कितनी गंदगी चल रही थी Electoral Bonds के नाम पर, ये चीज़ें सामने आ जाती है, शायद इसीलिए इसको रोका गया है, शायद ये भी एक रीज़न हो सकता है, ये भी देखने की बात है। सो, इसमें वजह बहुत सारी हैं जिसके वजह से Supreme Court का आज मजाक उड़ाया गया है और Supreme Court को बहुत हेविली कम डाउन करने की ज़रूरत है। कुछ भी हो, SBI को बंद करवा दो, लंच कैंसिल करवा दो, मेरे ख्याल से तो सिर्फ बंद कराने की जरूरत नहीं है, lunch hour कैंसिल करा दो। ये 44,000 सेट ऑफ डेटास दो दिन में ऐसे ही निकल आएँगे, चाहे वो बही खाते में भी क्यों ना लिखा हो, चाहे वो 120 फीट नीचे गड़ा क्यों ना हो, इतना मुश्किल हो नहीं सकता है अगर वो डेटा ऑलरेडी प्रेजेंट नहीं है। कुछ लोगों का मानना है वो डेटा अपने आप में ही प्रेजेंट है। ये क्विक लाइव स्ट्रीम मैं सिर्फ इस वजह से नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये Electoral Bonds का मजाक उड़ रहा है, Supreme Court का जो वर्डिक्ट है उसका मजाक उड़ रहा है, डेमोक्रेसी का भी एक बहुत बड़ा मजाक उड़ रहा है। ये एक पूरा पैटर्न है जो पिछले कुछ दिनों में काफी एस्टैब्लिश हो गया है। अगर डेमोक्रेसी पर कोई दो सवाल उठा दे कि क्या हो रहा है, कहाँ जा रहे हैं, तो फिर लोग आग बबूला होकर आपको गोली मारने चले आते हैं। डेमोक्रेसी के नाम पर गोडसे बने जाते हैं सब कुछ। लेकिन अगर आप फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड देखो कि किस तरीके से डेमोक्रेसी का गला घोटा जा रहा है, तो वहाँ कुछ नहीं होता है। कुछ ही दिन पहले की बात है, चंडीगढ़ मेयोरल इलेक्शन की आप बात कर लीजिए, क्या हुआ अनिल मसीह को, क्या हुआ? जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे जो कैमरा में पकड़े गए, Supreme Court ने तो इतना बड़ा फैसला ले लिया। हाल आज ये है कि एक मेयोरल इलेक्शन में ऑन कैमरा फ्रॉड होता है, उस पर भी Supreme Court को दो तीन दिन बैठकर सुनवाई करनी पड़ती है, और उसके बाद भी अनिल मसीह को बस इतना बोला जाता है कि हम तुम्हारे खिलाफ एक्शन क्यों ना ले, लेकिन उसके खिलाफ भी कोई हार्ड एक्शन नहीं लिया जाता है। ये नहीं पता करने की कोशिश की जाती है कि अनिल मसीह के पापा मम्मा कौन है, उसके सुप्रीम लीडर कौन है, उसने ऐसा काम क्यों किया था, अपने आप ही किया था या किसी कर कहने पर किया था, इतना कॉन्फिडेंट वो कैसे हो सकता था। ये सारे सवाल के जवाब हमें नहीं मिले। वर्डिक्ट आया, इंपैक्ट कुछ नहीं। Electoral Bond में भी अब दिख रहा है वर्डिक्ट आया, अगर इंपैक्ट कुछ नहीं है तो इस वर्डिक्ट का कोई मायने नहीं है। इसका मतलब है वही डर्टी मनी के साथ इस साल भी इलेक्शन लड़ा जाएगा और वोटर आज भी अंधा ही रह जाएगा कि उसके कैंडिडेट को कौन फंड कर रहा है। और जो हमारा लेटेस्ट एपिसोड है उस पर भी हमने यही चीज के बारे में बात की कि कैसे इलेक्टो इले, ईवीएम्स को लेकर जो इतने सवाल हैं, और बात हैकिंग की नहीं है, मैं कंस्पिरेसी थियरिस्ट अगर हैं, उन्होंने अगर एपिसोड नहीं देखा तो पहले ही बता देता हूं, बात ईवीएम हैकिंग की नहीं है, बात है कि जो सवाल उठे हैं ईवीएम के ऊपर उस पर इतनी चुप्पी क्यों है? क्यों नहीं बताती है Election Commission कि ये जो दस हजार वोटों तक की जो मिसमैच होती है वो क्यों होती है? क्या प्रॉब्लम है अगर हंड्रेड परसेंट वीवीपैट मैचिंग करवा दी जाए? अरे पेपर ट्रेल है, आदमी ने बैलेट डाला है, दो चार दिन में आप बैलेट भी काउंट कर लो, क्या प्रॉब्लम है? अरे पांच दिन में अगर एक्स्ट्रा लग भी जाते हैं, पांच साल का इलेक्शन है, ये टी ट्वेंटी क्यों बनाया है आपने? किसी ने नहीं बोला है कि एक ही दिन में मुझे रिजल्ट चाहिए, दो ही घंटे में सारा रिजल्ट चाहिए, जब मैं तो पेप्सी कोला पीकर और बर्गर खाकर ही इलेक्शन रिजल्ट देखूंगा और मुझे बारह एक बजे तक चाहिए कि अगले पांच साल तक मेरा देश कौन राज कर रहा है। हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ होना चाहिए। तो जो सवाल उठे हैं कि ये बीस लाख मिसिंग ईवीएम कहां चले गए, क्या ये जो ब्लैक बॉक्स है वीवीपैट का बत्तीस साठ सेकंड के लिए चलती है, वोटर के हाथ में स्लिप दे दो, वोटर अपने आप ही वो स्लिप अंदर डाल देगा और उसके बाद आप हंड्रेड परसेंट मैचिंग करा लो। लेकिन ये सब चीजें क्यों नहीं कराई जा रही हैं, इस पर भी Supreme Court सुनवाई कर रही है। पता नहीं बीस मार्च तक आते आते यहां क्या होगा। लेकिन जहां भी हमें यह देखने को मिल रहा है कि अगर Supreme Court कोई प्रोग्रेसिव स्टेप भी लेती है तो उस पर फाइनल एक्शन कुछ नहीं होता है। ना BJP सरकार ने मस्सी पर एक्शन लिया, ना Supreme Court ने, ना BJP सरकार ने एक्शन लिया Electoral bonds खत्म होने के बाद कि अच्छा चलिए सारा खुला चिट्ठा सामने लाते हैं, कांग्रेस को कितना मिला, BJP को कितना मिला, बीएसपी को कितना मिला, उस पर भी अभी रोकने की कोशिश है। और जहां इलेक्टोरल ईवीएम मशीन्स की बात है वहां भी सरकार क्लियर जवाब नहीं देती है। इसके बाद भी हम लड़ने पर आ जाते हैं, गोली मारने पर आ जाते हैं कि अगर कोई सवाल उठा दे गलती से कि किस तरफ हमारी डेमोक्रेसी जा रही है, अगर ये सवाल उठाने की कोई हिमाकत कर दे कि ये बताइए कि कितने देशों में आज ईवीएम्स यूज हो रहे हैं, अगर ये सवाल उठाने की कोशिश कर दी जाए कहां कि भैया ये देखो किस तरीके से Electoral Bonds मिसयूज हो रहे हैं, ऐसा पूरी दुनिया में कहीं नहीं होता है, तो फिर आप पर लोग हावी हो जाते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली जैसा भी आप समझें, फैक्ट्स यही हैं, तथ्य यही हैं। Supreme Court का आज फिर से मजाक उड़ाया गया है। अब ये देखने की बात है कि Supreme Court इस को भी, इंसल्ट को भी लेती है या नहीं, या इस पर बोलती है कि नहीं भैया इस, इस, इस बात को तो हम नहीं मानने वाले हैं। मैंने एक सवाल भी पूछा था, as a matter of fact मैं देखता हूं कि अगर वो सवाल का जवाब, अ, यहां कुछ लोग दे पाए हैं, अ, जहां मैंने लोगों से एक सवाल पूछा कि भैया आप बताइए, अ, कि और वो सवाल का जवाब अभी मुझे दिख नहीं रहा है यहाँ, अ, अ, कि कितने, हाँ, Uh, will the Supreme Court allow this insult and give time till after the elections to SBI to come up with electoral bond details? 51% लोग अभी भी कह रहे हैं, देखिए कितना फेथ है, 51% लोग कह रहे हैं कि Supreme Court इस बात को मान जाएगी। Supreme Court जून तक एंड तक टाइम देगी इलेक्शन के बाद ही कि आप अपना बताइए Electoral Bonds का मतलब क्या है और किसने किसको कितने दिए थे, and that will be too late, क्योंकि उस इंफॉर्मेशन का आदमी सिर्फ पकौड़ा ही तल पाएगा और फिर चाय के साथ पी जाएगा, क्योंकि इलेक्शन तब तक खत्म हो चुके थे। Supreme Court का ये जो फरमान था उसका कोर बेसिस यही था कि इलेक्शन से पहले आदमी देख पाए, परख पाए कि 5 साल से जो पैसा खा रहा था उसका पॉलिटिकल लीडर, उसका पार्टी, वो क्या पैसा खा रहा था और उसके बदले में उसने क्या काम किया था। उसी चीज को अगर आप निगेट कर दोगे तो फिर ये वर्डिक्ट का कोई मायने नहीं रह जाता, जो कि हमने प्रिडिक्ट किया था। अगर आप हमारे पहले एपिसोड में जाकर देखिए, Electoral Bonds एपिसोड में, उस पर भी लास्ट में हमने यही बात बोला था कि बहुत मुश्किल लगता है कि ये कोर्ट, ये BJP अलाउ कर देगी इस बात को, क्योंकि इस पर बहुत लोगों की पोल खुलने वाली है। दीपक कुमार वही कह रहे हैं कि do you think this extension is just to get past the electoral, uh, elections and, uh, उसके बाद डेटा की कोई वैल्यू नहीं है। So very clearly at this point of time it is a very big question. अब ये देखने वाली बात है कि अब Supreme Court इस चीज को लेकर क्या करती है। Uh, एस एन एल बाद में क्वेश्चन आंसर का राउंड चलता रहेगा Deshbhakt पर, बट इस सवाल पर आप भी थोड़ा फोकस करिए कि, आ, डेमोक्रेसी का कैसे गला घोटा जा रहा है। एक तरफ आप, अ, अंबानी की शादी में बहुत बिजी हो, लेकिन दूसरी तरफ देख लो कि कैसे डेमोक्रेसी का डाइवोर्स हो रहा है। एपिसोड कैसा लगा और भी लाइव अपडेट्स चाहिए तो नीचे कमेंट पर लिख जरूर देना। Thanks for watching, more episodes coming up.